अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट टीवी शोज Z5 के साथ, बिल्कुल फ्री हे भुलिनाथ, ये मुझसे कैसे अनर्थ हो गया? जो बात मुझे शिव की पत्नी को बतानी थी, वो मैंने इस नागिन को ही बता दिया अब शिव को इस नागिन की चंगुल से कैसे बचाओं? आपको कौन बचाएगा? आज तक मोहनी उसी तीले में बंद थी, उसी त्रिशूल के नीचे पर सायर शिव का आंस किसी तरह उस तीले के पास पहुच गया कर्थिक, कर्थिक, तुम ठीक तो हो न? हाँ, हाँ, बाबाजी, कर्थिक भाँ उस जंगल में खो गया था शायर दो त्रिशूल से टकराया और त्रिशूल अपनी जगह से निकल गया और मोहनी आजाद हो गई तो अब, अब क्या? अब उसे नाग लोग की नागमणी चाहिए ताकि अपने वो नाग को जिन्दा कर सके और वो नागमणी इसी खर में है तुम्हें सिव को बचाना ही पड़ेगा पर कैसे बाबा जी हम, हम एक नागम के साथ कैसे लड़ सकते हैं? हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है पर कुछ भी हो हम अपने डॉक्टर शिफ को बचा कर रहेंगे लेकिन लेकिन एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है के? प्रॉब्लम हो प्रॉब्लम हो प्रॉब्लम हो गई है मोहिनी? हे भूलेनाथ ये मुझसे कैसे अनर्थ हो गया जो बात मुझे स्युकी पत्नी को बतानी थी वो मैंने इस नागिन को ही बता दिया अब शिफ को इस नागिन की चंगुल से कैसे बचाओं आपको कौन बचाएगा? करें और देखें सारे एपिसोड्स पिलकुल फ्री करें देखें से नागिन की चंगुल थी